आज भी दुनिया जब ये मानती है कि सिफ और ते अच्छा खाना बना सकती है हमारे सामने संजीव कपूर जिन्नोंने पूरी दुनिया को भारत का स्वाथ चखाया आज भी अगर दुनिया ये मानती है कि अकेले इंसान से कुछ नहीं हो सकता हमारे सामने महात्मा गांधी जो अकेले चले थे और पुरा देश उनके पीछे चला था आज भी दुनिया अगर ये मानती है कि दन्वान बनने के लिए दन्वान गर में पैदा होना जरूरी है हमारे सामने दिरुबाई अंबानी जिन्नोंने पूरी दुनिया को एक सपना दिखाया कर लो दुनिया मुट्थी में और आज रिलायंस इंडस्टी वर्ल्ड की और इंडिया की सबसे बड़ी इंडस्टी है आज भी दुनिया अगर ये मानती है कि हम कम एज, ज्यादा एज में कुछ नहीं कर सकते है हमारे सामने अमिता बच्चन जो आज भी एक साल में तीन ब्लॉक्बस्टर मुवीज देते है अगर आप ये मानते कि सिविल सर्वीस में आने के लिए आपका बेक्राउंड होना जरूरी है आपके सामने शारूक खान, विदाउड एनी बेक्राउंड आज भी बॉलिवुड का बाच्चा है अगर आज तक दुनिया ये मानती थी कि हम सी धर्थी पे रहने के लिए बने है हमारे सामने नील आमस्रोंग जो चंद्रा पे जाके आए आज तक हम ये जानते हैं कि हम क्या है हम क्या बन सकते हैं ये जानने का टैम शुरू होता है अब